जहें दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल टिप टॉप में तो आज के वीडियो में लेकर आएं आपके लिए सामनी ज्यान भहुत ही महत्पूल कौस्चन आंसर और पार्ट अपना जवदा है तेरा पार्ट अप्लोड हो चुके हैं तो भाई भी आप वीडियो जो भी चैनल के जौन मेंबर बनना चाहते हैं वह चैनल के जौन मेंबर बन जाएं आपके लिए बहुत सारी फायदे हैं और आपके लिए एक गुरुप है वाटसाप गुरुप उसमें एड़ कर दिया जाता है वहीं पर आपके लिए पीडियाप और बहुत सारा study material वहीं पर उपलब्द कराए जाता है तो जिसको भी चैनल का join member बनना है तो वहें बन जाएं तो चलिए इस टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो और फर्स्ट कॉस्चन है आपर बंद्री नाथ आउस्तित है चार विकल्प है कुमाव हिमालाय में या मद्ध हिमालाय में हिमाद्री में या ट्रांस हिमालाय में इस परकार चार विकल्प है आंसर बनता है तो कमेंट में जरू बताएं और इसका सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानि कि कुमाव हिमालाय में बिल्कुल सही भारत में सबसे प्राचीन परवत, बलित परवत माला कौन सी है? तो यहाँ पर बलित परवत माला बताना है भारत में सबसे प्राचीन बलित परवत माला कौन सी है? भंध्यांचल, सत्पड़ा, अरावली या नीलिगरी तो question number 2 का यहाँ पर जो right answer है बहे आपके हाँ पर विकल्प नंबर सी यानि की अरावली अरावली बिल्कुल सही अरावली आपके हाँ पर राइट आंसर होगा अरावली भारत के पस्च्वी भाग राजस्तान में इस्तितेक परवत माला है भारत की भागले संरेशना में अरावली प्राचीन परवत है और और एह संसार की सबसे प्राचीन स्रेंगला जो राजस्तान को उत्तर से दच्छन दो भागों में बांटती है अंगला कॉस्चन है हिमाला के सर्बुच्च सिखर मांट एवरेस्ट की उचाई कितनी है कॉस्चन नमबर तीन है बहुत ही मातपुन कॉस्चन है तो क्या है इसका सही आंसर 8200 मीटर 8848 मीटर 8500 मीटर 9000 मीटर तो इस प्रकार चार विकल्प है और सर्बुच्च सिखर मांट एवरेस्ट इसकी मुचाई है तो बिल्कुल सही विकल्प नमबर दो आपका सही आंसर है 8848 है आपका सही आंसर होगा अंगला कॉस्चन है पालगाट दर्रा ने मि चार विकल्प हैं कॉस्चन नमबर अपना चार है और इसका सही आंसर है याँ पर विकल्प नमबर एक किरल तमिल नदू है आपका राइट आंसर होगा विकल्प नमबर एक देखिए पाल घाट दर्रा पश्मी घाट परवस्त नेनी का एक प्रमुक्ष बढ़ा दर्रा है और प्रादीपिय भारत का प्रमक्षदर्रा है, जो केरल को तमिलनाडू तथा करनाटक से जोड़ता है, एदर्रा रच्छन भारत की मत्र केरल राज्ज में इस्तित है, अंगला कॉस्चन है, गंगा नदी को बंगला देश में किस नाम से जाना जाता है, मोस्ट इंपॉर्डन कॉस्चन है, क्या होगा इसका सही आंसर की, गंगा नदी जो है, इसको बंगला देश में किस नाम से जाना जाता है, पदमा, जमना, मेगना, सांगपू, ग्वास्चन नमबर पांच है, और पांच का यहां पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही विकल्प नमबर एक आपके हांपर राइट आंसर होगा, गंगा नदी को बंगला देश में प्रवेश करते ही, इसको पदमा नाम से जाना जाता है, और राजमहल से 30 किलोमीटर पूर में गंगा की एक साखा निकल कर मुरसदाबाद, बारहंपूर, नदिया, हुगली, और कलकत्त होत पस्चम, दच्चन की और बंगल की खाड़ी में गिर जाती है, जो भागी रती साका की नाम से पिरसिद्ध है, अंगला कॉस्चन है, इंदोर के समीप इस्तित जाना पाँ पहाड़ी स्रोत है, तो कौन सी नदी का है, एह बताना है आपके लिए, कॉस्चन नमबर 6 है अपन अगला कॉस्चन है यहां पते खेरि को आपके फाहरत में चंबल नदी की साइक नदी है और इसे जानपाव पर्वत है नहीं महूं से निकलती है, इसका प्राचि नमद चरम चरंबती है यह भी आपके लिए रखना मैं इसका प्राचि नाम क्या है चंबल का में चरंबती दो राज्यों की मद्ध है तो बहुत बताना है कौन से दो राज्यों की मद्ध है तो बहुत बताना है कौन से कनाटक और तमिलनाडू करनाटक और तमिलनाडू आपका यहां पर राइट आंसर होगा इनकी मद्ध कावेरी जल विबाद है देखिए यहां पर कावेरी नदी के डेल्टा पर अच्छी खेती होती है, इसके पानी को लेकर दोनों राजवें बिवाद है, इसे बिवाद को लोग कावेरी जल बिवाद भी कहती हैं, यहाज रखना है, कावेरी नदी पर तमिलाडू में होंगे नकल जल परपात, तता कन्नाटक राजवें भार चुक्की और पालमूरी जल पर पात आवश्ते थे और दच्छन भारत की गंगा कहा जाता है, यहाँ पर देखिए, क्वाश्य नम्बर आठ है, नमलिखत में नर्मना नदी के संबंद में सही कतन हैं, सिवाए, सिवाए तो बताईए, क्या होगा इसका सही आंसर, नमलिखत में नर्मना नदी के संबंद में सभी सही हैं, सिवाए वह कौन सा है, जो सही नहीं है, तो आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नमबर भी, इसके किनारे महाकाली सर्मंदर है, एह जो कतन है, क्यासा नहीं है, एह सही नहीं है, और जो कतन है, जो एह सही आंसर होंगी, तो इस परकार, निम्लिके नर्मदा नदी के संबंद में सभी सही हैं सिभाई एक नहीं है तो बैय है इसके किनारे प्रिसिद्ध महाकाली स्वर्मंद नहीं है जो महाकाली स्वर्मंदर है एह कौन सी नदी के किनारे है चिप्रा नदी के किनारे उज्जेन में अंगला कॉस्चन है भारत में बाल लंगू जंगो नदी को किस नाम से जाना जाता है भारत में बाल लंगू जंगो को जंगो जो नदी है किस नाम से जाना जाता है गंगा सिंधू या ब्रहम्य पुत्र या महा नदी तो इस परकार कॉस्चन नमबर नाइन है अपने याँ प बल लंगू जंग बो नदी को भारत में किस नाम से जाना जाता है ब्रहमपत्र नदी के नाम से ब्रहमपत्र नदी है तिबबत भारत और बंगलादेश से वोकर बहती है ब्रहमपत्र का उद्गम हमालाई की उत्तर में तिबबत के पुरंग जिले में इस्तिमान सरुबर जिल के निकट है जहां इसे क्या कहते हैं या लुंग तसंग पो कहा जाता है वहां पर अंगला कॉस्चन है दूद गंगा नदी निम्न वैसे किस राज में इस्ते थे जम्मू और इवं कश्मीर हिमाचल प्रदे सुत्रा खंड या पश्चम बंगाल इस फिरकार आपके सामने चार विकल्प दिये गए हैं और कॉस्चन नमबर अपने या पर दस है और दस का जो राइट आंसर है वह बताना है तो इसका सही आंसर है बिलकुल विकल्प नमबर एक यानि कि जम्मू एवं कश्मीर आपका सही आंसर है दूद गंगा नदी निम्न मैसे किस राज में आउस्ते है पताए कोस्चन नमबर 11 बहुत ही महत्तपूर कॉस्चन है अलमाटी वांध किस नदी पर इस्ते थे कावेरी सेलेरू तुंगबद्रा किश्ना में कोस्चन नमबर 11 कहां पर सही आंसर है वह विकल्प नमबर आपका ड़ी यहां पर बिलकुल सही आंसर होगा याद रखे विकल्ब नंबर D आपका राइट आंसर है और यहाँ पर देखे क्या है अलमाटी बांद उत्तर करनाटक भारत में किष्ण नदी पर इस्तितिक जल्ब विद्दुत पर योजना है जो जुलाई 2005 में पूरी हुई थी और अहला कॉस्चन है को लेरू जील किस राज में आउस् बताएंगे कॉस्चन नंबर बारा और बारा का राइट आंसर यहाँ पर विकल्ब नंबर बी यानि की आंद प्रदेश है आपका राइट आंसर होगा आंद प्रदेश हां कोलेरू जील एक मीटे पानी की जील है आंद प्रदेश के कृष्णा जिले में इस्तित है एक पर किलो मीटर हो जाता है अब एह जील अनिक सून्तों द्वारा भारती जा रही है अंगला कोस्चन ने कपिल धारा जल पिरपाथ किस नदी पर आओ इस्ते थे इंपोर्डन कोस्चन है कपिल धारा जल पिरपाथ बताना है तो क्या होगा इसका सही आंसर कोस्चन नमबर 13 तापति, सरावती, नर्मदा, इंद्रावती था तो विलकुल सही आंसर है नर्मदा बिकल्प नंबर C आपके हां पर राइट आंसर है नर्मदा जैसे रेबा की नाम से जाना जाता है मद्दे भारत की एक नदी घभारतियों महादिप की पांच भी सबसे लंबी नदी है और गोदावरी नदी और किष्णा नदी के बाद भारत के अंदर बहने वाली तीसरी सबसे लंबी नदी है। ऐसकी जो मद्प्रदेश में हैं कितनी हैं 1087 मद्प्रदेश में 1077 किलो मेटर भाईती हैं नद नदी अमले कॉस्चन है। महत्मा गांदी जल विद्धुत परयोजना स्थित है तो कहां पर है बताइए क्वाशिचन नंमर 15 का राइट आंसर नम्बर 7 जल पिर सुपा जल प्रपात भी कहा जाता है और सरस्पा भी कहा जाता है एसो मोगा कन्ना टक से एक सो चार किलो मीटर की दूरी पर इस्ते थे और एसिया के सबसे उंचे जल प्रपात की रूप में जाना जाता है जाने जाने वाला जोग प्रपात जो है कन्ना टक का मौक्त परेटा के स्तल और करशनल का केंद्धर है अंगला कॉस्चन है नांगर्जुन सागर परियोजना जिस नदी पर इस्तित बही है तो कौनसी नदी है ताक्ति कोसी गोदावरी किष्णा को अपना गश्चन में 16 के हांपर जो राइट आंसर है बहे बताना है तो सोला का बिल्कुल सही आंसर है क्या है किष्णा नांगर जुन सागर परियोजना है तो बहे है कौन सी किष्णा नदी याद रखना है किष्णा आपका सही आंसर होगा नांगर्जुन सागर परियोजना जो है भारत की परमक्क नदिगाटी परियोजना आंद्प्रदेश के गुंटूर तेल अंगना के नल गोंडा जिलों की शीमा पर नंदी कोड ग्राम के पास नांगर्जुन सागर बांद बनाया गया है और अंगला कॉस्चन है भारत के किस तो चार विकल्प दिये गा है Question No. 18 अपना सभी लोग आंसर बताएंगे तो बताएंगे जल्दी से क्या है इसका सई आंसर question number अपना सत्रा है और सत्रा का राइट आंसर है D, राजस्तान के मरुष्टलिए छेत्रा में विल्कुल सही, विकल्प number D आपका राइट आंसर है देखे, भारत में राजस्तान के मरुष्टलिए छेत्रा में सरवधिक डियरेक्ट आप अंतर पाए जाता है 18 question है आपर कि अक्टूबर और नवंबर के महिने में कहां अधिक वर्सा होती है most important question है, सभी लोग आंसर बताएंगे अक्टूबर और नवंबर के महिनों में कहां अधिक वर्सा होती है मालबा का पठार, छोटा नांगपुर का पठार पूर्वी पहाडिया, कोरू मंडल तट तो इस फिरकार आपके सामने चार विकल्प है question number 18 और 18 का राइट आंसर कोरू मंडल तट विकल्प नवर D विल्कुल सही D आपके याँ पर राइट आंसर होगा अक्टूबर नवंबर के माय में अधिक बर से कोरू मंडल तट पर होती है और देखे कोरू मंडल तट एक चोड़ा की मैदान है जो पूर्वी तमिलनादू राज दच्छन भारत है और लगवग 2200-1800 बर्ग किलोमीटर की छेत्र में विस्तरत है अंगला question भारत के खेत्र फल कि कितने प्रतिसात है भाग पर बन इवं ब्रक्ष अच्छा जो चेत्रों का विस्तर पाए जाता है तो चार विकल्प है 21.2-3 प्रतिसात 23.0 तीन प्रतिसात 23.8 या 24.5-6 प्रतिसात तो इस प्रकार चार विकल्प दिए गए हैं सबी लोग आंसर बताएं question number 19 है और 19 का right answer विकल्प नंबर D विल्कुल सही D में है आपका 24.5-6 प्रतिसात आपका यहां पर right answer है देखिए भारत बान रिपोर्ट 2019 के अनुसार देश में बनो इवं रक्षां से अच्छा दित कुल चेत्र यहां पर है कितना है आठ लाक साथ हचार दोसो चैतर बर्ग किलोवीटर अंगला question है दल दली अत्वा ज्वारवाटा चेत्र में पाय जाने वाले बन को क्या कहा जाता है question number 20 है अपना तो क्या हो का इसका सही आंसर बहुत ही question है सबी लोग बताएंगे दल दली अत्वा ज्वारवाटा चेत्र में पाय जाने वाले बन को क्या कहा जाता है तो बिल्कुल सही यहां पर राइट आंसर होगा question number 20 का विकल्प नंबर एक विकल्प नंबर एक आपका यहां पर राइट आंसर है अंगला question है भारती किरसी अनुसंदान परिशत के अनुसार भारत में कितने पिरकार की मिट्टियां पाय जाती है most important question तो सबी लोग आंसर बताएं question number 21 है अपने यहां पर और बहुत ही मात्तपुन question है तो सबी लोग आंसर बताएंगे क्या है इसका सही आंसर भारत में भारती किरसी अनुसंदान परिशत के अनुसार बताने हैं भारत में कितने पिरकार की मिट्टियां पाय जाती है तो यहां पर पाय जाती है बताना है बहुत ही मात्तपुन question है और इसका सही आंसर है कापास बिल्कुल सही विकल्प नंबर भी आपका राइट आंसर है भारत के स्थानी मिट्टी में ऐसे काली मिट्टी सबसे अलग दिखाई देती है इसे रैगुर भी का जाता है इसमें पोटास की वालोता होती है लेकिन प्राह इससे काली का पास मिट्टी का जाती है क्यांकि इसमें कपास की केती ज़्यादा हो अच्छी होती है और काली मिट्टी मुक्ता महाराष्ट है करनाटा गुजरात रुमद्ध प्रदेश में पाई जाती है इस मिट्टी में कार्णिक पधार्तों की अधेक्टाव पाई जाती है क्वेस्ट नमबर थेई से ुथे के तक पर नमबर थेई से किस राजज में लेंट्य राइट मिट्टी पाया जाती है महाराष्ट में राजस्तान में केरल में या उत्तर प्रदेश में question नमबर 23 है और 23 के यहां पर सही answer है विकला नमबर C विलकुल सही के लल यहां पर right answer है later right मिट्टी ऊचलं कटी बंद्य प्रदेशों में पाई जाती है यह प्रहा उचलं कटी बंद्य प्रदेश पाई जाती है जहां रितूनिश्ट वरसा होती है और इस मिट्टी का रंग लाल होता है लेकिन अह लाल मिट्टी से अलग होती है अंगला क्वास्चन है यह है देखे, क्या क्वास्च gjort की उस खाद फसल का नाम बताईए जो भारत में सबसे अधिक उपज देती है तो बताईए वह कौन सी खाद फसल है खार्द फसल बताना है बताईए question number 24 का right answer गया हूँ जुआर मक्का चावल चार विकल्प दिएगा है वारत में सबसे अधे को पज़ देती है तो वह देती है चावल खार्द फसल है चावल विकल्प number D आपके यहां पर right answer होगा जैके दान के बीज जो चावल दान के बीज रहते हैं उनको चावल कायते हैं दान से उपर का चिल का हटाने से प्राप्ते होता है चावल संपूर्ण पूर्वी जगत के रूप में रूप से प्रमुक रूप से ख भारत से अधिक है तो इस प्रकार अंगला कॉस्चन है भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य है चार विकल्प में उत्तर प्रदेश महाराष्ट तमिल्नाडू कन्नाटक कॉस्चन नमबर 25 है तो इसका सही आंसर बताना है बहुत ही मात्पुन कॉस्चन है और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वह एक बार जरूर वीडियो को लाइक कर लें कमेंट में बताएं कि है वीडियो आपके लिए कैसा लग रहा है कॉस्चन नमबर 25 है यहाँ पर विकल्प नमबर 25 का राइट आंसर विकल्प नमबर एक उत्तर प्रदेश गन्ना क दूसरा सबसे वड़ा चीनी उत्तपादक देश है अंगला कॉस्चन निम्न मैंसे कौन खरीब की फसल नहीं है तो नहीं बताना है कौन सी नहीं है जल्दी से बताएं कॉस्चन नमबर 26 का राइट आंसर 26 चावल गेहूं गन्ना या कपास तो कौन सी फसल जो है खरीब की न आजरा मुंग फली गन्ना सोयवीन उड़ाद तुर कुलती जूट सन का पास पर मक्ष है अंगला कॉस्चन बाढ़ती है दलहन ने सो संस्तान इसते थे तो आगरा में फ्याजबाद में कानपर में जहांसी में तो कौस्चन नमबर 27 का बिल्कुल सही आंसर हो गए यहां पर संस्तान संस्तान है कानपूर में यंकला को से बागान बसल सबसे पहले सुरू की गई है तो कोन सी रबड नील कॉफी चाइट तो question number 28 यहां पर बहुत ही महत्पुन question है तो इसका सही answer है यहां पर विकल्प number B यानि की नील नील आपका सही answer भारत्मन अमिलिकेट में से कौन सी फसल सब सिर्फ पहले सुदू की गई बागान फसल बताना है तो नील आपका सही answer है अंगला question है चेनल की समीब कल्पकम नमकंतान पर किस की विकल्प number C आपके यहां पर राइट answer है चेनल के पास कल्पकम में बंगादी खाड़ी के किनारे लोगों की नजरों से दूर भारती परमानु ब्यक्जाने को उस हाइटेक स्टोग को शुरू करने की अंतिम चरण में हैं जिसकी निर्माने 15 साल से ज्यादा का समय लग गया है और यहां पर देखें क्या है एह एक नमया परमानु रियक्टर की तरह है अक्षय पात्रे है अंगला कॉस्चन है विद्धत परियोजना के संदर में कौन सा जोड़ा सही है तो विल्कुल सही यहां पर आंसर होगा विकल्प नमबर सी कपास गुजरात है राइट आंसर है कपास गुजरात मैं कमीशन चमता जो है मेगावाट है 645 मेगावाट यह आपके लिए रखना है तो आज के वीडि लाइक कर लें और चैनल पर अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन दवाएं और और पर क्लिक करें ताकि वीडियो की जानकारी आप कहां तक पहुंचे और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को सेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और आप जोईन मेंबर अगर बनना चाहते हैं तो चैनल के जोईन मेंबर बन जाएं सभी लोग टेलिग्राम ग्रूप से भी जड़ जाएं वहाँ पर यह आप के लिए पीडियाप अप लग्द कराई जाते हैं टेलिग्राम ग्रूप में तो टेलिग्राम ग्रूप से सभी लोग के लिए धन्यवाद जाइन